हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Dilip ORG में। आज हम सीखेंगे कि लर्निंग लाइसेंस हम कैसे डाउनलोड करेंगे Application Number से या तो Learner License number से। तो ये देखने के लिए वीडियो बने रहे, वीडियो को कहीं भी स्किप मत करें ताकि कोई भी स्टेप छूट न जाए। चैनल पहली बार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबा लीजिए। चलिए वीडियो कर रहे हैं शुरू। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन की क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। क्रोम ब्राउजर को ओपन होते ही आपको सर्च बॉक्स में आपको टाइप करना रहेगा परिवहन। तो परिवहन इसमें टाइप कर लेंगे आप। परिवहन टाइप करने के बाद में अपने फ़ोन को डेस्कटॉप साइड में रख लेंगे। अभी मेरा फ़ोन नॉर्मल है तो अभी यहाँ पे हम डेस्कटॉप साइड कंप्लीट कर लेंगे। तो इस, इसके बाद आपको सबसे ऊपर में मिल जाएगा आपको होम परिवहन सेवा, मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट, ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो इस पर आप एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में आप कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो इसमें सबसे ऊपर में आपको मिलेगा अबाउट अस, उसके जस्ट आगे में आपको मिलेगा Online Services. तो Online Services पे Online Services पे एक बार हम टच करेंगे। टच करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको हम जूम करके दिखा रहे हैं इसमें। तो इसमें आपको Driving License Related Service को टच करना है। फिर एक आपको अलग सा इंटरफेस देखने को मिलेगा यहाँ पे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमसे मांग रहा है please select the state from where the service is to be taken. आप कहाँ की सर्विस लेना चाहते हैं, तो जिस जगह जिस स्टेट की आपको सर्विस चाहिए वो ये स्टेट आप सेलेक्ट कर लेंगे इसमें। तो चलिए अभी हम यूपी सेलेक्ट करेंगे इस, इसमें। तो हम यूपी का उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद में कुछ इस टाइप को देखने को मिल जाएगा आपका। ये कहते हैं इशू ऑफ Learner License, ये हमें इसे हम स्किप कर देंगे तो क्लोज कर देंगे। इसके बाद हमें इसमें देखने को मिलेगा Others नाम से एक Others हमको हम जूम करके दिखा रहे हैं। Others पे एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में यहाँ पे आपको Search Related application है, Search Related application को हम एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में अब यहाँ पे हमें तीन क्राइटेरिया दे रहा है। Search Criteria हम देख लेते हैं इसमें क्या हो रहा है। Search Criteria में एक तो Application Number हो गया, एक एलआर नंबर हो गया जिसे हम Learner License बोलते हैं, एक डीएल हो गया जिसे Driving License बोलते हैं। तो डीएल से कैसे Driving License Download करेंगे, इससे हम आई बटन में दे देंगे, आई बटन से आप देख लेंगे। इसके बाद आप एप्लीकेशन से आप Driving License कैसे डाउनलोड करेंगे ये भी आई बटन में दे देंगे, ये भी देख लीजिएगा। इसके बाद आज हम Learner License Download करेंगे। तो Learner License Download करने के लिए हम आपके पास में लर्निंग नंबर है तभी आप लर्निंग यहाँ पे सेलेक्ट करिए, नहीं तो फिर आप Application Number से Learner License Download कर लीजिए। हो जाता है कभी-कभी कि लर्निंग या कुछ टाइम हो गया ज़्यादा, वो, वो फट गया या तो फिर डैमेज हो गया या कहीं खो गया Learner License. तो हम कैसे Learner License को दोबारा से डाउनलोड करेंगे, तो ये देखने के लिए अभी हम क्या करेंगे इसमें, तो हम Application Number पे सेलेक्ट करेंगे। Application Number select करने के बाद में जब आपने अप्लाई किए होंगे तो आपके पास Application Number होगा, तो Application Number हम यहाँ पे फीड कर देंगे। जो भी आपका Application Number है वो इसमें हम टाइप कर देंगे बॉक्स में।
टाइप करने के बाद में इसके बाद हमें सबसे नीचे में आपको मिलेगा डेट बर्थ, जो आपका डेट ऑफ DOB आपको मिलेगा। तो पहले तो डी डी हो गया, ये डेट हो गया, एम एम हो गया, मंथ हो गया, वाई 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 करके जो फोर टाइम वाई ये ईयर हो गया। तो अब यहाँ पे जिस व्यक्ति को हमें डाउनलोड करना है लर्निंग लाइसेंस, उसका date of birth जो हो डॉक्यूमेंट में वो date of birth डालेंगे। यहाँ पे हम जो इसका फॉर्मेट है उसी फॉर्मेट में हम रखेंगे। इसके बाद डालने के बाद में हम जूम आउट करके इसके बाद हम सबमिट पे एक बार टच करेंगे। सबमिट पे टच करने के बाद में कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका नाम जिनका है उनका नाम नजर आएगा, date of birth है, इनका फादर्स नेम, आरटीओ जो भी है, यहाँ पे गौतम नगर, बुद्ध नगर जो भी है, इधर देख सकते हैं इधर और Application Number कब इनका जो अप्लाई वगैरह किए होते हैं इनका देखिए कि Application Number तो लर्निंग लाइसेंस तो अप्रूव हो चुका है, लेकिन अभी इनका issue of driving licence pending में है, तो इनका पेंडिंग में है, तो जब तक ये बनेगा नहीं तब तक ये यहाँ पे पेंडिंग ही रहेगा। इसके बाद है एक यहाँ पे सबसे नीचे में आपको देखने को मिल जाएगा photo, so photo in sign पे एक बार टच करेंगे। टच करेंगे तो जिस व्यक्ति का डाउनलोड करने का उसका आपको फोटो प्लस सिग्नेचर दोनों आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपका यदि आपके पास में Application Number नहीं है, लाइसेंस केवल लाइसेंस नंबर है, तो आप यहाँ से Search Criteria पे आएंगे। यहाँ पे लर्निंग लाइसेंस का जो नंबर रहेगा वो लर्निंग लाइसेंस पे हम एक बार टच करेंगे। टच करने के बाद में आप जो ये अलर्ट का नंबर रहेगा आप वो डाल देंगे, जैसे इनका यू पी ये। इसके बाद सर्च करेंगे, ये लर्निंग लाइसेंस है, लर्निंग लाइसेंस का नंबर है, इसे भी डाल के हम दिखा देते हैं आपको, तो ये भी आ जाएगा आपको। यहाँ पे सबमिट करेंगे। सबमिट करने के लिए हमें एक स्टेप पीछे जाना, इसके बाद हम सबमिट पे करेंगे। सबमिट पे करेंगे तो ये मेरा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो लर्निंग लाइसेंस है मैंने ये शो करवा रहे हैं यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ से। तो आपके पास लर्निंग लाइसेंस है तो उससे भी लर्निंग लाइसेंस दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर नहीं है तो Application Number से डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.